नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 26 नवंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे एचपीयू की जो यूजी की क्लासेस हैं उनके कुछ एक के जो री इवैल्यूएशन के रिजल्ट हैं वो जारी हुए हैं, तो उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ एचपी पीजी के जो भी रेगुलर, ICDEOL और प्राइवेट वाले स्टूडेंट हैं उनके एग्जामिनेशन फॉर्म के रिगार्डिंग भी यहाँ पे एक बड़ा अपडेट आया हुआ है, तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ एचपी पीजी के जो अभी फोर्थ सेमेस्टर के री इवैल्यूएशन फॉर्म है उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहने वाला है। साथ में ही एचपीयू की जो बीएड की 400 सीटें यहाँ पे खाली रह गई हैं उनके लिए जो है वो अब यहाँ पे स्पॉट राउंड काउंसलिंग यानी कि ऑफलाइन काउंसलिंग होगी। तो ये काउंसलिंग जो है वो उनतीस और तीस नवंबर को आयोजित करवाई जाएगी, तो इसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ आज जो है वो दस हज़ार अभ्यर्थी देंगे टेट की परीक्षा, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ क्लास थ्री की भर्तियों पर सनन कमेटी की आखिरी बैठक, तीन सौ तिरासी भर्ती व पदोन्नति नियमों को किया गया स्क्रीनिंग, पोस्ट नहीं अब जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर जो है वो भर्ती परीक्षा होगी, तो इसके रिगार्डिंग भी जो है वो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो पोस्ट नहीं एकेडमिक क्वालिफिकेशन के आधार पे होगी भर्ती परीक्षा। क्लास थ्री की भर्तियों पर सनन कमेटी की आखिरी बैठक, तीन सौ तिरासी भर्ती व पदोन्नति नियमों को किया गया स्क्रीनिंग। तो हिमाचल में राज्य चयन आयोग के माध्यम से होने वाली क्लास थ्री की भर्तियों का आधार पोस्ट या कैडेट, यहाँ पे जो आपका कैडर होगा वो नहीं होगा, बल्कि जो आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन होगी उसको बनाया जाएगा। इन भर्तियों के लिए पहले कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सी ई टी होगा और उसके बाद एकेडमिक क्वालिफिकेशन के आधार पे जो है वो ये परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। ग्रेजुएशन योग्यता वाले सभी पदों की एक ही भर्ती परीक्षा होगी। इस तरह प्लस टू की जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसके लिए एक ही परीक्षा होगी। ये परीक्षाएं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे आधारित रहेंगी। ये व्यवस्था दीपक सनन कमेटी की फाइनल रिपोर्ट में की गई जा रही है। पूर्व आईएएस दीपक सनन की अध्यक्षता में बनाई गई कमेटी की आखिरी बैठक शिमला में शनिवार को हुई, जिसमें अन्य दो सदस्य जो है वो भी यहाँ पे शामिल थे। इसमें तय हुआ कि कमेटी अपनी रिपोर्ट अब जो है वो सात दिसंबर को पहले फाइनल कर देगी और कमेटी के सचिव यानी कि डायरेक्टर आईटी मुकेश इस राज्य सरकार रिपोर्ट को जो है वो राज्य सरकार को सौंपेंगे। तो अब जो यहाँ पे भर्तियाँ होंगी उसके लिए जो है वो जैसे ग्रेजुएशन के लेवल पे अलग भर्तियाँ होंगी और प्लस टू के लेवल पे अलग भर्तियाँ होंगी और उनके एग्ज़ाम भी वैसे ही जो है वो यहाँ पे सेट किए जाएंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका टैट से संबंधित है रहने वाला है। तो आज जो है वो दस हज़ार अभ्यर्थी देंगे टैट की परीक्षा। प्रदेश भर में कल होगी TGT non medical medical language का एग्ज़ाम। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से रविवार और सोमवार को दो दिन यहाँ पे जो टैट का एग्ज़ाम है वो लिया जाएगा।
तो ये परीक्षा जो है वो यहाँ पे आयोजित करवाई जाएगी और परीक्षा आज और कल जो है वो आयोजित करवाई जाएगी। तो इस परीक्षा में जो है वो यहाँ पे कल जो है वो टीजीटी नॉन मेडिकल और लैंग्वेज टीचर का जो एग्ज़ाम है वो करवाया जाएगा। और ये परीक्षा जो है वो यहाँ पे 190 परीक्षा केंद्रों में आयोजित करवाई जाएगी और इसके रिगार्डिंग जो एडमिट कार्ड है वो भी यहाँ पे जारी हो गए हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपी की यहाँ पे बीएड की जो खाली सीटें रह गई थी उससे संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे एचपी की बीएड की 400 सीटें खाली रह गई हैं, जिसके लिए जो है वो अब ऑफलाइन काउंसलिंग होगी, यानी कि स्पॉट राउंड काउंसलिंग करवाई जाएगी। और ये काउंसलिंग जो है वो उनतीस व तीस नवंबर को होगी और ये काउंसलिंग जो है वो एचपीयू में ऑफलाइन माध्यम से होगी। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की जो बीएड की खाली सीटें रह गई थी, अब उनको भरने के लिए यहाँ पे स्पॉट राउंड काउंसलिंग होगी। बीएड में प्रवेश के लिए काउंसलिंग के विभिन्न राउंड के बाद अभी भी करीब चार सौ सीटें जो है वो खाली रह गई हैं। ऐसे में इन सीटों को भरने के लिए अब हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने ऑफलाइन स्पॉट राउंड काउंसलिंग का आयोजन करने का निर्णय लिया है। ये काउंसलिंग जो है वो उनतीस व तीस नवंबर को होगी। विश्वविद्यालय के जो कैंपस है वहाँ पे जो है वो ये काउंसलिंग आयोजित करवाई जाएगी। इसके रिगार्डिंग जो है वो विद्यार्थियों को सत्ताईस व अट्ठाईस नवंबर को विश्वविद्यालय के पोर्टल पर जाकर दो सौ रुपये फीस के साथ काउंसलिंग फॉर्म भरना होगा। इसके बाद विद्यार्थियों को संबंधित सभी अपने डॉक्यूमेंट लेके जो है वो यूनिवर्सिटी में आना होगा और उनतीस व तीस नवंबर को ये ऑफलाइन काउंसलिंग होगी। पहले तो यहाँ पे सत्ताईस अट्ठाईस को जो है वो भरना होगा। तो इस काउंसलिंग में जिन भी कैंडिडेट्स ने अपना यहाँ पे एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था वो सभी इसके लिए जो है वो एलिजिबल है और इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, चाहे उनके वहाँ पे पाँच या दस नंबर ही क्यों ना आए हों, वो भी इसके लिए जो है वो अब अप्लाई कर सकते हैं। तो जिन विद्यार्थियों को प्रवेश वहाँ पे यूनिवर्सिटी में मिलेगा उन, उनको जो है वो पाँच हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये जो लेवी चार्ज जो है वो सबमिट करवाने पड़ेंगे और बाकी पच्चीस हज़ार की जो फीस है वो दो दिसंबर तक जो भी उनको कॉलेज मिलेगा वहाँ पे जो है वो सबमिट करवानी होगी। काउंसलिंग में सिर्फ वही विद्यार्थी भाग ले सकेंगे जिन्होंने बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो दिया हुआ है और जिनको अभी तक एडमिशन नहीं मिली हुई है। तो यहाँ पे आप कोई भी स्टूडेंट जिन्होंने बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था वो उस काउंसलिंग में जो है वो पार्टिसिपेट कर सकता है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपीयू के जो एग्जामिनेशन फॉर्म है उनसे संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे एचपीयू ने अपने एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने की जो लास्ट डेट है पीजी के उसको एक्सटेंड कर दिया है। अब जो भी अभ्यर्थी हैं यहाँ पे, जो भी विद्यार्थी हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, वो दो यहाँ पे दिसंबर तक इसके लिए जो है वो बिना लेट फीस के अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके रिगार्डिंग जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी यहाँ पे जो है वो जारी हो गया था पिछले कल। तो यहाँ पे जो भी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री के स्टूडेंट है, डिप्लोमा कोर्सेज के स्टूडेंट है, एलएलबी, एमटीटीएम, बीएचएम वाले रेगुलर रीअपेयर के स्टूडेंट है, इसी के साथ जो यहाँ पे कडियोल जनवरी बैच के जो भी स्टूडेंट है उन सभी के ये एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहे हैं और ये फॉर्म जो है वो दो दिसंबर तक जो है वो फिल हो पाएंगे। तो इसके रिगार्डिंग जो है वो ये नोटिफिकेशन आया हुआ है और यहाँ पे जो लास्ट डेट है एग्जामिनेशन फॉर्म को फिल करने की पहले चौबीस नवंबर थी, तो अब इसको बढ़ा के दो दिसंबर जो है वो कर दिया है। तो जिन्होंने भी अभी तक अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल नहीं करा है वो जल्दी से अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर लें। अब ये एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे फिल करना है इसके रिगार्डिंग भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है जो कि आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके चेक कर सकते हो।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपीयू के जो पीजी फोर्थ सेमेस्टर के यहाँ पे री इवैल्यूएशन के फॉर्म हैं उनसे संबंधित रहने वाला है। तो जो भी फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनके जो री इवैल्यूएशन के फॉर्म हैं वो यहाँ पे फिल होने स्टार्ट हो गए हैं। तो जो भी पीजी के स्टूडेंट हैं जो भी यहाँ पे री इवैल्यूएशन फिल करना चाहते हैं वो जल्दी से अपने जो री इवैल्यूएशन के फॉर्म है वो फिल कर लें। अभी कुछ एक दिनों में उनके री अपीयर के फॉर्म भी यहाँ पर आ जाएंगे, तो वो अभी जो है वो री अपीयर का फॉर्म फिल करके जो है वो दिसंबर में अपने एग्ज़ाम यहाँ पे दे सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपीयू के जो यहाँ पे यूजी के री इवैल्यूएशन के रिजल्ट आने हैं उनसे संबंधित रहने वाला है। तो यहाँ पे एचपीयू ने बीएससी सेकंड ईयर और इसी के साथ बीएससी और बीकॉम फर्स्ट ईयर के जो कुछ एक स्टूडेंट हैं उनके री इवैल्यूएशन के रिजल्ट जो है वो जारी करे हुए हैं। तो जो भी स्टूडेंट हैं बीएससी और बीकॉम फर्स्ट ईयर के और बीएससी सेकंड ईयर के, वो अपनी आईडी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करके चेक कर लें कि क्या उनका रिजल्ट आ गया है या नहीं। तो यहाँ पे एचपी ने कुछ एक स्टूडेंट के जो रिजल्ट हैं वो जारी करे हुए हैं। तो अभी कुछ जो मैंने आपको पहले बताया था कि ये जो रिजल्ट है वो किसी एक स्पेसिफिक डेट को तो आते नहीं हैं। तो जैसे जैसे फॉर्म फिल करा होता है या जैसे जैसे सब्जेक्ट की चेकिंग हो जाती है उसके बेस पे ये रिजल्ट जो है वो जारी होते रहते हैं। तो अभी तक भी एचपीयू ने कुछ एक के रिजल्ट जारी करे हैं, तो किस किस के रिजल्ट जारी हुए वो अपने आईडी और पासवर्ड के थ्रू चेक कर लें। अगर किसी के रिजल्ट यहाँ पे और भी जारी हुए हैं तो वो ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में बताएं। तो दोस्तों हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स, अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई डाउट है, आपकी कोई क्वेरी है तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे ही आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट और क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पे मुझे एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पे मैं आपके डाउट और क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स, अगर, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।